बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत ज़्यादा खुश हूँ और आई थिंक डिजर्विंग भी था मैं।
khatron ke khiladi 14 के विनर बने Karanveer Mehra. Popular reality show khatron ke khiladi season 14 का प्रीमियर 27 जुलाई 2024 को हुआ था। वहीं रविवार की रात स्टंट बेस्ड रियलिटी शो को अपना विनर मिल गया है। जी हां, khatron ke khiladi season 14 की ट्रॉफी karan veer mehra ने अपने नाम कर ली है। कठिन मुकाबले के बाद करणवीर ने टॉप फाइव फाइनलिस्ट्स में अपनी जगह बनाई और फाइनली गश्मीर, शालीन, कृष्णा और अभिषेक को पछाड़ते हुए ट्रॉफी अपने नाम की। khatron ke khiladi season 14 का विनर बनने के बाद टीवी स्टार karan veer mehra ने zoom से एक्सक्लूसिव बातचीत की। khatron ke khiladi season 14 की शानदार जर्नी के बारे में खुलकर बात की और क्या कुछ कहा karan veer mehra ने, आइए आपको सुनाते हैं।
मैं आपको सच बताऊँ तो ये मैं सारे के सारे बारह ग्यारह लोगों के लिए बोल सकता हूँ।
कि आपको लगा
Everybody was there to win it. और स्टार्टिंग में मुझे लगा था इनसे सबका तो मैं ऐसे ही कर लूँगा, ये तो ऐसे ही खा जाऊँगा, इसको मैं बहुत जज करके गया था। जनरली होता है ना, क्योंकि I have been a sports person and I have been an NCC cadet, तो मेरे को अपनी जर्नी पता थी कि यार मैं तो बहुत तैयारी करके आया हूँ।
ओके।
लेकिन जब मैंने देखा तो सबके सब रेडी थे भाई, कोई भी ऐसा नहीं था जिसको लगा था कि हाँ we are just here to be a part of the show, थोड़े एपिसोड्स रहेंगे और फिर okay okay we can't do this, I don't want to do this, ऐसा कोई भी नहीं लगा मुझे। एक बार हुआ जब हम पार्टनर स्टंट में थे कि करते करते हम, मैं और शिल्पा पहले जीत रहे थे और फिर हारते हारते बिल्कुल एंड तक पहुंच गए।
जी।
लेकिन वो भी एक एक्सपीरियंस है लाइफ में, जब आपको लाइफ नीचे लेके जाए तो वापस कैसे आना है। एंड फियर फंदा मिलना ज़रूरी था, क्योंकि एक बार तो एक्सपीरियंस, एक बार एक्सपीरियंस करना ज़रूरी था ना, नहीं तो हर बार जीतता चले जाता तो बोरिंग हो जाती जर्नी।
वेकअप कॉल मिलता है।
<laughs> जी
I am very keen to know कि वो कहानी क्या है जो हमारी इस भालू, क्या, क्या खास बात है?
कहानी नहीं है, बहुत खास है, खास ट्रॉफी है। आप उसको इसके अंदर उंगली डालो, पता लगेगा आपको। आओ या या देखो।
आर यू सीरियस?
<laughs> तो ये एक पहला स्टंट था जो मैं कश्मीर के अगेंस्ट जीता था।
Okay,
And again I got lucky because he is the stronger one I feel.
yes,
तो भालू को रोक के रखना था और लकीली वो भालू मुझसे ज़्यादा रुक गया, थोड़ा सा कार्टूनिश हो गया।
और इसलिए आपके साथ वापस आ गया।
उसको मैं आवाज़ दे रहा था, उसको कुत्ते की तरह ट्रीट कर लिया था मैंने।
मतलब जो चार लोग आपके साथ, क्योंकि यू नो टॉप फाइव के जो थे वो बहुत टफ कंपटीशन दिया, उनसे आखिरी में एक मैसेज क्या देना चाहेंगे?
जी। एक मिनट, चारों को एक ही मैसेज दे देता हूँ।
Popular TV star radhika muthukumar ने zoom से एक्सक्लूसिव बात करते हुए किया खुलासा और बताया कि जिस दिन मेरा ससुराल सिमर का सीजन टू ऑफर हुआ था उस दिन मेरा रोना बंद नहीं हो रहा था। मैं उस वक्त भी लास्ट मोमेंट में होप में थी कि बस अब अभी एक्सटेंशन मिल जाए। radhika muthukumar ने बताया कि मैं अभी भी ससुराल सिमर का सीजन टू की टीम से दूर नहीं हो पाई हूँ। I am still connected to them. Of course fans बोलते हैं फिर से आओ, हम तो चाहते हैं बुला लेंगे तो आ जाएंगे।
जिस दिन मेरा एस एस के टू बंद हुआ था आप सब आए थे और आप सब ने देखा था, मैं, मेरा रोना बंद नहीं हो रहा था। मैं उस वक्त भी लास्ट मोमेंट तक होप में थी कि बस अब भी एक्सटेंशन मिल जाए, बिकॉज हम लोग एक फैमिली, मतलब मैं सबको यही बताती हूँ कि मैं काफ़ी दूर ट्रैवल करके शूट करने आती थी, तो मैं मैं अपने हस्बैंड को भी बोलती थी कि मैं मोस्ट ऑफ द टाइम मैं सिमर हूँ, मैं राधिका हूँ ही नहीं, राधिका सिर्फ सोने आती है घर पे, तो मैं सिमर ही बन चुकी थी। मेरा पति आरव ही था और मेरी सास बड़ी माँ ही थी, तो वो चीज़ मैं इतनी कनेक्ट, मैं अभी भी उनसे दूर नहीं हट पाई हूँ, मतलब I am still connected to them. Of course जब फैंस बोलते हैं ना कि फिर से आओ, हम तो चाहते हैं, बुला लेंगे तो आ जाएंगे हम, <laughs> ऐसा होता है।
अब हो गया मैं दिल तुम धड़कन।
हाँ ऑफ कोर्स, अब मैं मैं वही कह रही हूँ ना, तो so
No S S K two, only M D T D.
M D in future I am sure इसमें भी यही होगा, बिकॉज अगर मैं दो हफ्ते में इतनी बॉन्ड कर चुकी हूँ आप लोगों के साथ, तो तुम सोचो अगर हम एक साल दो साल बाद इस बारे में बात करेंगे तो विल बी लाइक मैं पॉजेसिव होंगी तुम्हारे लिए।
In future, in future.
Bigg Boss 18 का जल्दी होगा आगाज, जिसका सभी को है बेसब्री से इंतजार। वहीं कई टीवी सेलेब्स के नाम पहले से ही सामने आ रहे हैं, जिनका बिग बॉस 18 में हिस्सा लेने की अटकलें लगाई जा रही हैं। वहीं अब इस लिस्ट में एक और नाम सामने आया है, वो है टीवी स्टार Akash Choudhary का। जी हाँ, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो रियलिटी शो स्प्लिट्सविला 10 और सीरियल भाग्य लक्ष्मी फेम एक्टर यानी Akash Choudhary भी Bigg Boss 18 में हिस्सा लेने के लिए बातचीत कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आकाश के मेकर्स के साथ एक मीटिंग भी हुई है, जिसमें मॉनेटरी एस्पेक्ट्स और अन्य शर्तों पर बातचीत हुई है। वो अगर सब कुछ सही रहा तो आकाश भी रियलिटी शो Bigg Boss 18 के घर में आ सकते हैं एज अ कंटेस्टेंट नजर।